ये बात है 20 साल पहले की हम पृत्वी को छोड़कर अपने कॉलिनिस्ट के साथ जा रहे थे दूसरे ग्रह पर दूसरे ग्रह के और्बिट में गुसने के पाद अचनक से अपना शिप क्रैश हो जाता है और आधे कॉलिनिस्ट वहाँ से निकाले जाते है और आधे कॉलिनिस्ट वहाँ पर ही मारे जाते है और हम भी उसमें से एक है जो वहाँ से भाग निकलाए वो कॉलिनिस्ट तो हमें नहीं पता कि यहाँ पर कितने बड़े-बड़े क्लियर क्रियेचर से और क्या-क्या है इस ग्रह पर तो हमें सिर्फ यहाँ पर सर्वाइव करना है और यहाँ से निकलना है अपने base के लिए और आप यहाँ पर देखी सकते हैं कितने इसके ग्राफिक्स भी बहुत ही बढ़या है इस game के तो फिर चलिए देखते हैं कि हम यहाँ पर घब क्रैश हो जाते हैं थोड़ी देर के बाद हमारे बंदे को होश आ जाता है और उसे कोई तो पंची खीच रहा था I don't know कि वो कौन है तो यह ड्राइगन है या पंची है तो हमने उसे लात मारी और यहां से भागा दे और अपनी गन भी हमारे पास लिती इसलिए हमने चल्दी से गन उठा ली और वो पंची भी वहां से भाग गया पंची नहीं मतलब मुझे वो कौन है पता नहीं ड्राइगन है या कौन है वो तो इस पंची ने मुझे बहुत ही तंग किया था और साला मर भी नहीं रहा था कि हमने उसे मार दिया और उसके बाद उसका एक भाई भी वहाँ पर आ चुका था तो हमें इस लेंडने में बहुत ही तकलिफ हो री तो हमने उसे भी मार दिया इन पंच्छियों को मारने के बाद हम यहाँ से आगे चले गए और आगे चलके हमने छोटे मोटे क्रियाचर्स को मारा और उसके आगे चलने के बाद हमें बहुत सारे कुटों के जैसे कोई तो क्रियाचर्स हमें दिखाए दे थे और वो किसी को तो खा रहे थे ये नहीं पता कि वो हमारा बंदा था या किसी और था तो गाज फाइनली हमने बहुत सारे कुत्तों को वहाँ पर ही लपड़ दिया और यह बंदा यह कुत्ता देखो भाई इनके पीछ में से क्या निकल रहा है यह निकल रहा है यह भी नहीं पता और वो भाग रहा था हमने उसे भी मार दिया और आगे चल के देखते तो यह तो ओके चलो हमें आगे का एरो दिखाई दे रहा है तो आगे चलते और देखते कि आगे हमें इसे बड़ा क्या दिखता है और इसे ग्राफिक्स तो बहुत ही दगड़े और हमें आगे चलना होगा और अपने बंदों को यहां से निकल कर भागना ओड़ा ओ भागना ओ यह यह कौन आ गया मुझे लगता है यह बंदा है जो हमें स्टार्टिंग में हमें दिखाई देया था तो पता नहीं अब हमारे साथ क्या करेंगे तो के गाइस हमें होश आ चुका है और पता नहीं है अमें यहां पर नाया गया है तो भाई सब यहां पर और लगता है यह हमें मारने का यह फ्लाइन बना रहे है और हमें यहां पर बांत खहे और इसके पास तो भी बड़ा नाएफойти भाई यहामें मारने वाला है क्या तो यह अपना character है तो ओके यहाँ से क्यों view दिखा रहे है ओ भाई यह कौना गया यह अपना दोस्त हमें बचाने आया यह हमें मारने आया है भाई यह कौन सा इतना बड़ा creature है तो भाई वहाँ पर एक मारा हुआ creature था वो भी इतना बड़ा नहीं था भाई हमें यह भी मारने वाला है हमें यहाँ से भागना पड़ेगा जल्दी से यहाँ से भागना पड़ेगा और हमारे हाथ में रस्ती भी लगी हुए टो हम यहां से भाग भी नहीं सकते हैं तो ऊके गाज तो हम बचने वाले हम बचने वाले है हमें यहां से भागना पड़ेगा अ simply देखते ही कि हमें आप्षिन आता है भागने का बाई यह क्या क्या लपट लपट के मार diabetes है हिन्हें तो यह दंपो इस अभी तक तो वह से भ्हाग चुके तो अपनी गन काह पर यह भी नहीं पता हमें और भाई यह द्यखो यह देखो यह तो इसने बठाए के चला गया है गया हमारे अपनी गन भी मिल चुकी है हमें तो हमें उसका पीछा करना पड़ेगा और उसे भी मारना पड़ेगा तो ओके आगे का एरो दिखा दे रहा है तो चलो आगे चल के देखते हैं कि ओके गास तो हमें जल्दी से आगे चलना पड़ेगा क्या हमें चलना मुझे तो आगे किसी को मार दे ओके आगे हमें उसे से डिस्टंस रख क्या आगे जाना पड़ेगा क्योंकि वह हमें पीछे आकर मार भी सकता है तो भाई ये देखो भाई ये कौन आते है बीच बीच में तो आगे से हमें बहुत ही चिल्लाने के आवाज आये थी लगता है यहाँ पर अपना ही बंदा है या कोई उनका बंदा ओ गाईस फाइनल यहाँ पर अपना ही बंदा है यहाँ पर मारा गया उससे हाथो थोड़ा जल्दी आते तो यह बच सकता था पर कोई बात नहीं इसने हमें अच्छी सी गन दे दिये शॉट गन तो हम इस गन से हम उसे लपेट सकते हैं लगता है यह बीचारा यहाँ पर अके चलना पड़ेगा तो ओके गाज तो यहाँ पर वो नीचे ही है तो हमें यहाँ से नीचे ही कूदना पड़ेगा तो जल्दी से यहाँ से नीचे चलांग लगाते हैं और देखते हैं कि वो कहाँ पर है और नहीं तो मुझे यहाँ से कहाँ से तो आवाज है यह उसकी तो यह कहां से आएगा मुझे भी नहीं पता तो हमें यहाँ पर सेफ डिस्टंस उसे रख के उसे मारना पड़ेगा वरना वो हमें ही मार देगा थोड़ी देर के बाद वो क्रियेचर अपने पास भागता भागता आया और हमसे जगडा करने लग गया और इतना बड़ा था कि हम उसे मार भी नहीं सकते थे तो उसने हमें मार दिया तो उसके बाद हम फिर से उसे मारने के लिए वहाँ पर आ चुके थे तो हमने उसे मारने के फिर से ट्राइ की और उसने हमें फिर से मार दिया और दो बार उससे मार खाने के बाद हम तीसरी बार फिर से वहाँ पर आ चुके थे उसे मारने के लिए और इस बार हम उसे मार के जाने वाले कुछ भी हो जाए तो हमें उससे सेफ डिस्टंस रखके मारना पड़ेगा और cover लेकर उसे मारना पड़ेगा ये तो मुझे पता था तो हम उसे मारने के लिए यहाँ पर और तयार हो चुके थे तो हमने उसे बहुत बहुत देर तक fight की और finally उसने हमें मारा और फिर से हमने उसे भी मार डाला तो finally हमने उस बहुत बड़े creature को भी वहाँ पर मार दिया था और हमें एक भी अपना colonist यहाँ पर दिखाई नहीं दिया था इतने बहुत बड़े सफर में तो हम वहाँ से आगे चटके बढ़ गए तो हमें नहीं पता था कि आगे चलके हमें बहुत सरे अपने बंदे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे या पिर बहुत सरे creatures आगे तो हमें बहुत सरे मिलने ही वाले हैं तो हम वहाँ से चले गए आगे तो हमें आगे चलने के बाद एक केउ दिखाई दी और हम वहाँ से आगे चले गए और हमने आगे देखा कि अपना बेस सामने ही था और वहाँ की ब्यूटी देख कर दो भाई मेरा तो पूरा दिन इस गेम पर आ चुका था तो गाइस इस गेम को यहाँ पर हम खतम करते हैं तो गाइस आपको यह वाला एपिसोड अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना और मिलते अगली वीडियो में तक कि लिए गुद बाई